राजीव गांधी राष्ट्रीय ज्ञान विज्ञान मौलिक पुस्तक लेखन पुरस्कार योजना के अंतर्गत मूल रूप से Hindi में लिखित पुस्तकों को पुरस्कृत किया जाएगा। प्रथम पुरस्कार दो लाख रुपये, द्वितीय पुरस्कार एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये, तृतीय पुरस्कार पिछहत्तर हज़ार रुपये और प्रोत्साहन पुरस्कार दस हज़ार रुपये का है। इस वर्ष प्रथम पुरस्कार के लिए कोई प्रविष्टि उपयुक्त नहीं पाई गई। द्वितीय पुरस्कार जीवन शैली के रोग और आयुर्वेद पुरस्कार ग्रहण करेंगे पुस्तक के लेखक डॉक्टर अनुराग विजयवर्गीय। तृतीय पुरस्कार विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संचार पुरस्कार ग्रहण करेंगे पुस्तक के लेखक डॉक्टर मनोज कुमार पटेरिया। प्रोत्साहन पुरस्कार जलवायु परिवर्तन एक गंभीर समस्या पुरस्कार ग्रहण करेंगे पुस्तक के लेखक श्री नवनीत कुमार गुप्ता। प्रोत्साहन पुरस्कार जंतु व्यवहार पुरस्कार ग्रहण करेंगे पुस्तक के लेखक श्री मनीष मोहन गोरे। प्रोत्साहन पुरस्कार टर्नआउट बिछाना निरीक्षण अनुरक्षण पुरस्कार ग्रहण करेंगे पुस्तक के लेखक श्री मनोज अरोड़ा। प्रोत्साहन पुरस्कार ग्लोबल वार्मिंग जलवायु परिवर्तन एवं पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार ग्रहण करेंगे पुस्तक के लेखक डॉक्टर अख्तर अली। प्रोत्साहन पुरस्कार जल ही जीवन पुरस्कार ग्रहण करेंगे पुस्तक के लेखक डॉक्टर डी डी ओझा। महामहिम राष्ट्रपति जी का पुरस्कार वितरण हेतु हम आभार व्यक्त करते हैं। और अब माननीय गृह मंत्री Shri Sushilkumar Shinde जी से अनुरोध है कि कृपया वे अपना अध्यक्षीय भाषण प्रस्तुत करें।
परम आदरणीय महामहिम राष्ट्रपति जी, मेरे सहयोगी राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह जी, विभाग के सचिव Sharad Gupta जी, श्री मंगोत्रा जी, आज सभी गण्यमान्य व्यक्ति जिन्होंने अवार्ड हासिल किया है वो देवी और सज्जनों, Hindi दिवस के अवसर पर आप सबको मेरी हार्दिक शुभकामनाएं। यह हमारे लिए एक अत्यंत सम्मान की बात है कि Hindi दिवस के इस महत्वपूर्ण अवसर पर महामहिम राष्ट्रपति जी हमारे बीच उपस्थित है। अपने व्यस्त कार्यक्रमों में से समय निकालकर हमारे बीच उपस्थित होकर आज के इस कार्यक्रम की गरिमा बढ़ाई है। मैं इसके लिए आपके प्रति आभार प्रकट करता हूँ। भारतीय भाषाओं के प्रति आपके मन में गहरा लगाव है। आपकी उपस्थिति इस बात का ये प्रमाण है कि राजभाषा Hindi के फलने फूलने के लिए राष्ट्र के प्रथम नागरिक का आशीर्वचन हमारे साथ है। इससे हमें सरकारी कामकाज में राजभाषा Hindi को उसका उचित स्थान देने में हमारे संकल्प को दोहराने की प्रेरणा मिलेगी। Hindi एक सहज और सरल भाषा है। सैकड़ों वर्षों से Hindi देश की जनता को एकता के सूत्र में बांधने का काम करती रही है। Hindi की इसी विशेषता के कारण हमारी संविधान सभा ने 14 सितंबर उन्नीस सौ 1949 को Hindi को संघ की राजभाषा के रूप में स्वीकार किया था। अपनी सरलता और अपनी सहजता के कारण Hindi आज समस्त भारत में एक और भारत से बाहर भी लोकप्रिय भाषा बनी हुई है। विश्व भर में सौ से अधिक विश्वविद्यालयों में Hindi का अध्ययन, अध्यापन और शोध कार्य हो रहा है। दर्जनों देशों में Hindi में समाचार एवं कार्यक्रम प्रसारित होते हैं। सूचना प्रौद्योगिकी के बदलते परिवेश में Hindi भाषा अपना स्थान धीरे-धीरे प्राप्त कर रही है। राजभाषा विभाग ने सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के सहयोग से Hindi के कई नए सॉफ्टवेयर विकसित किए हैं। विभाग का यह प्रयास सराहनीय है। कंप्यूटर पर यूनिकोड एनकोडिंग सुविधा की उपलब्धता से कंप्यूटर पर Hindi में काम करना अत्यंत सरल एवं सहज हो गया है। आशा है इन सॉफ्टवेयरों के इस्तेमाल से सरकारी कामकाज में Hindi का प्रयोग बढ़ेगा और बढ़ते जाएगा।
हमारी संविधान के अनुच्छेद तीन सौ इक्यानवे के अनुसार Hindi भाषा का विकास तथा प्रचार और प्रसार सुनिश्चित करना केंद्र सरकार का दायित्व है। इसके लिए हमें भारत की अन्य भाषाओं के प्रचलित शब्दों को ग्रहण कर Hindi को और अधिक समृद्ध बनाना होगा। इस अवसर पर मैं आप सबको शुभकामनाएं देता हूं और यह आग्रह करता हूं कि आप सरल तथा बोलचाल की भाषा के शब्दों का प्रयोग करके अपना अधिक का अधिक कार्य Hindi में करें। राजभाषा विभाग द्वारा Hindi में सर्वाधिक सरकारी कार्य करने सरका, सरकारी कार्य करने वाले केंद्रीय सरकार के कार्य कार्यालयों, उपक्रमों, बैंकों और Hindi में लेखन संपादन के क्षेत्र में विशिष्ट उपलब्धियां प्राप्त करने वाले विद्वानों को पुरस्कृत और सम्मानित किया जाता है और अभी आपने देखा है। आज जिन पुरस्कार विजेताओं को महामहिम राष्ट्रपति जी के हाथों पुरस्कृत करने का मौका मिला है, उन सभी पुरस्कार विजेताओं को मैं हार्दिक बधाई देता हूं। मैं राजभाषा विभाग को इस गरिमामय आयोजन के लिए बधाई देता हूं और राजभाषा Hindi के प्रचार और प्रसार हेतु आप सभी के द्वारा किए गए अधिक प्रयासों को सराहना करता हूं। अंत में एक बार फिर आप सबको Hindi दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं। जय हिंद।
और अब महामहिम राष्ट्रपति जी से हम विनम्र अनुरोध करते हैं कि कृपया आज के इस अवसर पर अपने उद्बोधन से सभी को कृतार्थ करें।